नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Trick Point में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में मध्यप्रदेश के लोकनृत्य को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। आपको पता है कि यह टॉपिक मध्यप्रदेश परीक्षा संबंधित सभी एग्जामों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो आप इस वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिएगा और मैं पूरी गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपको यह सब आसानी से याद हो जाएगा। ठीक है, अगर आप ऐसे ही याद करने बैठोगे तो जाहिर सी बात है आपको कन्फ्यूजन होगा और बहुत टाइम तक याद नहीं रहेगा। तो आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि अगर आप मध्यप्रदेश परीक्षा संबंधित और भी महत्वपूर्ण ट्रिक को देखना चाहते हैं तो लगभग मैंने बीस से तीस वीडियो अपलोड कर दिया है, तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो देरी ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं बधाई लोकनृत्य की, जो कि बुंदेलखंड से संबंधित है। तो यहाँ पर देखिए बधाई को कर लेते हैं बादल आई। ठीक है, बधाई बादल आई, तो सिंपल सा बादल आई तो जाहिर सी बात है बादल आएगा तो पानी भी बरसेंगे, यानी बूंदे भी पड़ेंगी, तो बूंदे से बुंदेलखंड। तो याद रखिएगा बादल आई फॉर बधाई, यानी बधाई जो लोकनृत्य है कहाँ से संबंधित है? बुंदेलखंड क्षेत्र से। ठीक है, अब अगला पॉइंट है राई लोकनृत्य, जो कि बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है, और साथ ही साथ एक है रावला नृत्य, ये भी बुंदेलखंड से ही संबंध रखता है। तो रावला में रोवेला शब्द लिखा हुआ है, मतलब रोने से संबंधित, और राई में भी रोई शब्द लिखा हुआ है, मतलब दोनों में रोने की बात हो रही है। ठीक है, तो लोग जब रोते हैं तो क्या होता है, आंखों से आंसू चलते हैं, तो ऐसा कह सकते हैं कि बूंद बूंद आंसू आंखों से निकलते हैं। ठीक है, जब इंसान रोता है तो रोने से आपको याद आ जाएगा क्या, राई और रावला नृत्य, और बूंद बूंद आंसू गिरते हैं तो बूंद बूंद से बुंदेलखंड। तो याद रखिएगा राई और रावला नृत्य कहाँ से संबंधित है, बुंदेलखंड क्षेत्र से। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है बाबा नृत्य, जो कि बुंदेलखंड से ही संबंधित है। तो इसको याद करना बहुत ही आसान है, क्योंकि बुंदेलखंड में शब्द लिखा हुआ है बूंदे, तो बूंदे को कर लेते हैं बूढ़े। ठीक है, दांत ढा जैसा दिखते हैं ना, तो बूढ़े, तो बूढ़े लोग जो होते हैं उनको क्या बोलते हैं, बब्बा बोलते हैं ना। ठीक है, तो बूढ़े बब्बा होते हैं, तो बब्बा फॉर बाबा नृत्य। तो याद रखिएगा जो बाबा नृत्य है कहाँ से संबंधित है, बुंदेलखंड से। ठीक है, और साथ ही साथ कुछ और पॉइंट है जैसे कि देवी देवता पूजन, ठीक है, और कतकिया नृत्य, और इसके साथ एक और है कलश नृत्य, ये भी बुंदेलखंड से संबंधित हैं। तो अगर चारों की याद करें साथ में बाबा को भी, यानी बाबा नृत्य, देवी देवता नृत्य और कतिकिया नृत्य और साथ में कलश नृत्य, चारों को अगर एक साथ याद करें तो ऐसा समझिए कि बाबा में भोले बाबा की बात हो रही है, देवी देवता मतलब देवी देवताओं की बात हो रही है, कतिकिया को कर लेते हैं कार्तिकेय, कार्तिकेय आपको पता है भगवान शिव के बड़े बेटे हैं, गणेश भगवान के बड़े भाई, ठीक है, कार्तिकेय। और यहाँ पर देखिए कलश को कर लेते हैं कैलाश, कैलाश जो कि आपको पता ही है भगवान भोलेनाथ का निवास स्थान है। तो सिंपल सा आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि जो कैलाश है वह बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों में स्थित है। ठीक है, कैलाश ऊंचाइयों में स्थित है, मतलब वहाँ से जो बादल हैं पास में हैं, बादल पास में हैं या फिर बादल आसपास रहते हैं कैलाश के। तो सिंपल सा आप याद रखिएगा कैलाश में भोले बाबा रहते हैं तो बाबा से बाबा नृत्य, जो कि देवी देवता हैं तो देवी देवता से आपको याद आ जाएगा देवी देवता। वहाँ पे कार्तिकेय भी रहते हैं, भगवान भोलेनाथ के पुत्र हैं, तो कार्तिकेय फॉर कार्तिकिया नृत्य, ठीक है, और कैलाश से कलश। तो सिंपल से याद रखिएगा कि ये चारों नृत्य कहाँ संबंधित है, बुंदेलखंड से। आसान है ना? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बुंदेलखंड से संबंधित दो और महत्वपूर्ण नृत्य हैं, तो पहले इनको देख लेते हैं और उसके बाद बघेलखंड की बात करेंगे और फिर मालवा, निमाड़, इन सब की बात करेंगे, ठीक है। तो एक है राछ बधाया नृत्य, ये भी बुंदेलखंड से संबंधित है, और साथ ही साथ एक है रास नृत्य, ये भी बुंदेलखंड से संबंध रखता है। तो राछ बधाया में बधाया शब्द लिखा हुआ है, इससे पहले एक बधाई देखा था हम लोगों ने जो कि बुंदेलखंड से रिलेटेड था, तो मैंने आपको बताया था कि बधाई में शब्द लिखा हुआ है बादल आई, यानी बादल आने की बात, तो बादल आएंगे तो बूंदे गिराएंगे यानी बारिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ बधाया में शब्द क्या ढूंढ लेते हैं, बादल आया, ठीक है, बधाया, बादल आई और बादल आया। तो यहाँ पे भी बादल आएगा तो बूंदे गिराएगा, तो बूंदे से बुंदेलखंड। तो याद रखिएगा राज बधाया नृत्य कहाँ संबंधित है, बुंदेलखंड से। और रास नृत्य को याद करना है तो आपको पता है रास कौन रचाते थे, भगवान कृष्ण, जिनको घनश्याम भी बोलते हैं। तो घन मतलब क्या होता है, बादल, तो बादल आएगा तो बूंदे गिराएगा। तो सिंपल से इसको भी याद रखिएगा कि रास नृत्य कहाँ संबंधित है, बुंदेलखंड से, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कानड़ा नृत्य की, यह भी बुंदेलखंड से संबंध रखता है। तो बुंदेलखंड में एक शब्द लिखा हुआ है बूंदें, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं कि जो महिलाएं कानों में पहनती हैं इयरिंग, उनमें से कुछ को बूंदें भी बोलते हैं, ठीक है। ज़्यादातर गर्ल्स को पता होगा ये चीज़ें कि बूंदें बोलते हैं कानों में जो पहनते हैं, तो कान फॉर कानड़ा और बूंदों से बुंदेलखंड। तो याद रखिएगा कानड़ा नृत्य कहाँ से संबंधित है, बुंदेलखंड से। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है सुआ नृत्य, ये संबंधित है बघेलखंड से। तो बघेल में बाघे शब्द लिखा हुआ है, तो बाघे यानी बागें, बाग की बात कर लेते हैं, गार्डन की बात। तो सुआ आपको पता है पैरेट को बोलते हैं, ठीक है। तो पैरेट कहाँ रहते हैं, बागों में रहेंगे क्योंकि वहीं पे फल होते हैं, ठीक है। तो ऐसे याद रखिएगा कि सुआ नृत्य कहाँ से संबंधित है, बघेलखंड से। अगला है दादर नृत्य, यह भी बघेलखंड से संबंध रखता है। तो बघेलखंड में बाघ शब्द लिखा हुआ है, बाघ मतलब शेर की बात हो रही है, ठीक है। और यहाँ पर दादर में दादा, तो जो बाघ होता है वो दादा ही होता है एक तरीके का जंगल का, ठीक है, डॉन होता है पूरी तरह से, दादा होता है, तो दादा से याद रखिएगा दादर। तो यहाँ पर आपको याद आ जाएगा कि दादर नृत्य कहाँ से संबंधित है, बघेलखंड क्षेत्र से, ठीक है। अब अगला है कलसा नृत्य, जो कि बघेलखंड से संबंधित है। इससे पहले एक क्या था, कलश नृत्य, तो कलश को कैलाश कर लिया था, लेकिन कलसा शब्द जो लिखा हुआ है इसको कैलाश नहीं करना है कि कन्फ्यूजन हो जाए। कलसा में देखिए शब्द लिखा हुआ है कालसा, कलसा कालसा, काल मतलब समझ रहे हैं ना, यमराज, ठीक है, मृत्यु के देवता, यानी कालसा कोई आ रहा है। और बघेल में बाघ शब्द लिखा हुआ है, तो जाहिर सी बात है किसी इंसान के सामने अगर बाघ आ जाएगा तो उसको उसका काल सा दिखेगा, ठीक है, यानी मृत्यु के देवता सा दिखेगा, क्योंकि जाहिर सी बात है बाघ सामने खड़ा है तो फिर छोड़ने वाला तो है नहीं। तो याद रखिएगा कालसा फॉर कलसा नृत्य कहाँ से संबंधित है, बघेलखंड से। अब अगला है दौगरा नृत्य, ये भी बघेलखंड से संबंध रखता है। तो दौगरा को कर लेते हैं दरोगा, ठीक है, दौगरा दरोगा। और दरोगा से संबंधित आपने मूवी देखी होगी सिंघम, ठीक है, सिंघम में सिंह शब्द लिखा हुआ है यानी शेर अर्थात बाघ। तो ऐसे याद रखिएगा कि जो दौगरा नृत्य है वो कहाँ से संबंध रखता है, बघेलखंड से, ठीक है।
अब हम लोग बात कर लेते हैं मालवा से संबंधित महत्वपूर्ण नृत्य की। तो उसमें है मटकी नृत्य, गरबी नृत्य, गरबा नृत्य, कहरवा, फूलपाती, टूटिया और फुंदी नृत्य। ये सब के सब मालवा से संबंध रखते हैं। तो मटकी की बात, ठीक है, मटकी आप समझते होंगे जिसमें पानी ठंडा करते हैं, ठीक है, गांवों में आज भी मटकी का उपयोग किया जाता है। गरबी और गरबा में शब्द लिखा हुआ है गिरबा, यानी गिरने जैसा संकेत हो रहा है। कहरवा में कहर शब्द, कहर मतलब समझ लेना कि प्रलय आ जाना, या फिर ऐसा समझिए कि बहुत ज़्यादा बाढ़, भूकंप, ये सब चीज़ें आ जाती हैं तो बोलते हैं ना कि एकदम भगवान ने कहर ही ढा दिया है, ठीक है, तो कहर शब्द आ जाएगा। फूल पाती में फूल और पत्ती शब्द, तो फूल और पत्ती से आप समझ गए होंगे कि माला बनाने की बात हो रही है, ठीक है, तो माला से मालवा आपको याद आ जाएगा। टूटिया में टूटना शब्द और फुंदी को कर लेते हैं फूटी, यानी फूट जाने की बात, टूटना फूटना। तो मान लीजिए कोई भी मटकी है वो गिर जाती है, तो गिरने से गरबा और गरबी हो गए, ठीक है। और यहाँ पर मैंने आपको बताया कि गिरेगी तो जाहिर सी बात है टूट फूट जाएगी, तो टूटने से टूटिया और फूटने से फुंदी। तो ऐसे याद रखिएगा कि अगर कोई मटकी गिरती है और टूट फूट जाती है तो जाहिर सी बात है कि अब वो मलबा बन चुकी है, क्योंकि मिट्टी की बनी हुई है, टूट जाएगी तो वह मलबा बन जाएगी, तो मलबा से आपको याद आ जाएगा मालवा। तो याद रखिएगा मटकी, गरबी गरबा, कहरवा, फूलपाती, टूटिया और फुंदी नृत्य कहाँ से संबंधित है? मालवा से संबंधित है। मैंने आपको फूल पाती बस को अलग से याद करवा दिया कि फूल पत्ती जो है माला बनाने के काम में आएगी, बाकी सब आपको मलवा से याद आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने जो अगला पॉइंट है वह है गणगौर। ये संबंधित है निमाड़ क्षेत्र से। तो गणगौर में गन शब्द लिखा हुआ है, गन का उपयोग किसके लिए करते हैं? मारने के लिए, तो मारने से निमार, ठीक है, तो निमार को कर लीजिएगा निमाड़, तो याद आ जाएगा आपको कि गणगौर कहाँ से संबंधित है? निमाड़ से। फिर है काठी नृत्य जो कि निमाड़ से ही संबंधित है। तो काठी से संबंधित आपने सुना होगा कि लकड़ी की काठी, काठी का घोड़ा, घोड़े की दुम पे जो मारा हथौड़ा, ठीक है, ये वाली पोएम आपने सुनी होगी। तो यहाँ पर मारा हथौड़ा की बात हो रही है, तो मारा से आपको याद आ जाएगा मार यानी निमाड़, तो याद रखिएगा काठी भी निमाड़ से ही संबंधित है। फिर है आंटिया नृत्य, ये भी निमाड़ से संबंधित है। तो आंटिया को कर लेते हैं अंत्या यानी अंत की बात, तो अगर किसी को मार दिया जाए तो जाहिर सी बात है उसका अंत आ जाएगा, तो मारने से निमाड़। और आंटिया आपको याद आ जाएगा कि आंटिया नृत्य जो है निमाड़ से संबंध रखता है, तो ये निमाड़ से संबंधित नृत्य भी हो गए। अब है दुलदुल घोड़ी नृत्य जो कि ग्वालियर अंचल से संबंधित है। तो यहाँ पर घोड़ी की बात हो रही है, मतलब हॉर्स की बात हो रही है या फिर मेयर की बात हो रही है। तो आपको पता है घोड़ा या फिर घोड़ी की चलने के लिए गली की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, गली होगा तभी चलेंगे, तो गली से ग्वालियर आपको याद आ जाएगा। तो दुलदुल घोड़ी जो नृत्य है कहाँ से संबंधित है? ग्वालियर से। और फिर लास्ट बचता है इस वीडियो का लंगूरिया नृत्य, ये भी ग्वालियर से ही संबंध रखता है। तो लंगूरिया में ला के बाद शब्द क्या लिखा हुआ है? गुरिया, तो गुरिया को कर लीजिए गुलियर, ठीक है, तो गुलियर से आपको ग्वालियर याद आ जाएगा। तो लंगूरिया नृत्य कहाँ संबंधित है?
ग्वालियर से। ठीक है, तो इस तरीके से अपना ये जो महत्वपूर्ण टॉपिक था ये कंप्लीट हुआ। साथ ही साथ दो चीज़ें आप और याद रखिएगा जो कि कंफ्यूज कर देते अगर मैं उनकी ट्रिक बता देता तो आप इनको अलग से याद रखिएगा। जो राई नृत्य है वो बुंदेलखंड के साथ साथ बघेलखंड से भी संबंधित है। ठीक है, मतलब राई, बुंदेलखंड और बघेलखंड दोनों। और एक है मटकी, जो मटकी है मैंने आपको मालवा याद करवाया और मालवा के साथ याद रखिएगा कि ये निमाड़ से भी संबंध रखता है। ठीक है, मटकी मालवा और निमाड़ से, और जो राई है वो किससे? बघेलखंड और बुंदेलखंड से। तो आप इन चीज़ों को भी याद रखिएगा। तो चलिए अब हम लोग एमसीक्यू टेस्ट की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि कानड़ा लोक नृत्य कहाँ से संबंध रखता है? क्वेश्चन नंबर दो, बधाई लोक नृत्य किस क्षेत्र से संबंध रखता है? क्वेश्चन नंबर तीन, बाबा नृत्य कहाँ से संबंध रखता है? और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि फूलपाती नृत्य कहाँ से संबंधित है। ठीक है, तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।